राजपाल, श्री राजेंद्र अरलेकर जी, यहां के कर्मट मुखमंत्री, श्रिमान नितिश्कुमार जी, हमारे विदेश मंत्री, श्री आज जैसंकर जी, विदेश राजमंत्री, श्री पबित्र जी, विभिन देशों के excellencies, ambassadors, नालंदा उनिवर्सिटी के BC professors, students, उपस्तिश साथियों मुझे तीसरे कारकाल की शपत ग्रहान करने के बाद पहले दस दिनों में ही नालंदा आने का आउसर मिला है यह मेरा स्वभगे तो है ही, मैं इसे भारत की विकास यात्रा के एक शुप संकेत के रूप में देखता हूँ नालंदा यह केवल नाम नहीं है नालंदा एक पहचान है एक सम्मान है नालंदा एक मुल्य है, नालंदा एक मंत्र है, गावरव है, गाथा है नालंदा है उद्गोश, इस सत्यका, की आग की लप्तों में पुस्तके भले जल जाएं, लेकिन आग की लप्तें ग्यान को नहीं मिटा सकती नालंदा के दोंस ने भारत को अंदकार से भर दिया था अब इसकी पुनर्थापना भारत के स्वर्णिम यूग की शुरुआत करने जा रहा है साथियों, अपने प्राचिन अवसेसों के समीप नालंदा का नवजागरा, ये नया केंपस, विश्व को भारत के सामर्थ का परिचय देगा नालंदा पताएगा, जो राष्ट मजबूत मानविय मुल्यों पर खड़े होते हैं वो राष्ट इतिहास को पुनर जिवित करके बहतर भविश्व की नीव रखना जानते हैं और साथ्यों, नालंदा केवल भारत के ही अतीच का पुनर जागरन नहीं है इसमें विश्व के, एशिया के, कितने ही देशों की विरासत जुड़ी हुई है एक उनिवर्सिटी केंपस के इनोग्रेशन में, इतने देशों का उपस्तित होना, यह अपने आपने अभूत पूर्वा है नालंदा उनिवर्सिटी के पुनर निर्मान में, हमारे साथी देशों की भागिदारी भी रही है मैं इस अवसर पर भारत के सभी मित्र देशों का, आप सभी का अभिनंदन करता हूँ मैं बिहार के लोगों को भी बढ़ाई देता हूँ बिहार अपने गवरव को वापस लाने के लिए जिस तरह विकास की रह पर आगे बढ़ रहा है नालंदा का ये केंपस उसी की एक प्रेड़ना है साथियों हम सभी जानते हैं कि नालंदा कभी भारत की परब्परा और पहचान का जीवंत केंद्र हुआ करता था नालंदा का अर्थ है न अलम ददाती इती नालंदा अर्थात जहां सिख्षा का ज्यान के दान का अवीरल प्रवाह हो सिख्षा को लेकर एजुकेशन को लेकर यही भारत की सोच रही है सिख्षा सीमाओं से परे हैं नफा नुकसान के